स्वागत है स्टूडेंट्स, यहाँ पे क्वेश्चन है, A cord is wound around the circumference of a wheel of radius r. तो एक व्हील बना लो पहले, व्हील मतलब रिंग टाइप का रहेगा, ठीक है, ये व्हील टाइप का है और इसमें cord लपेटा हुआ है, रस्सी लपेटा हुआ है, ठीक है, रस्सी इसका रेडियस कितना आर है और इसका moment of inertia कितना आई है, ठीक है। तो इसमें एक रस्सी लटका हुआ है। The axis of the wheel is horizontal, axis horizontal है मतलब ऐसे है, तो एक्सिस मान लो ऐसे है, इसके अबाउट ये घूमेगा। A weight M G is attach to the end of the cord, जो रस्सी इसमें लपेटा हुआ था इसके एंड में एक वेट लगा दिया जिसका मास कितना एम, एम है, तो वेट हो गया M G, is attach to the end of the cord and falls from rest, और ये यहाँ पे रुका हुआ था और इससे ये नीचे गिरा, तो नीचे गिरा तो यहाँ तक चला जाएगा। तो बोल रहा है कि after falling through a distance height h, h height जाने के बाद आप बताइए कि angular velocity wheel का कितना होगा, ओमेगा कितना होगा। ध्यान से समझिए इस क्वेश्चन को कि शुरुआत में ना व्हील घूम रहा था ना ब्लॉक नीचे जा रहा था। That means कि ना ब्लॉक के पास कोई काइनेटिक एनर्जी था ना ही व्हील के पास कोई रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी था, इतना तो क्लियर हो गया। अब जैसे ही ये ब्लॉक नीचे आना चालू किया तो इसका वेलोसिटी बढ़ा और बढ़ते बढ़ते कितना हो गया we. That means कि अब ब्लॉक के पास काइनेटिक एनर्जी तो आ ही चुका है, ठीक है, कितना हाफ एम वी स्क्वायर। साथ ही साथ ये व्हील भी धीरे धीरे घूमना चालू हो गया ब्लॉक के नीचे जाने से, क्योंकि रस्सी से बंधा हुआ था वो। तो पहले तो इसके पास कोई रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी नहीं था, लेकिन व्हील के नीचे जाने से इसके पास रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी भी आ चुका है। तो ये सब जो एनर्जी आया ये कहाँ से आया? कोई एक एनर्जी दूसरे एनर्जी में तो कन्वर्ट हुआ ही होगा। तो फाइनली अगर हम बात करें तो फाइनली मेरे पास काइनेटिक एनर्जी है किसका, ब्लॉक का, और मेरे पास रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी है किसका, तो व्हील का। तो ये दोनों आया है तो कहाँ से आया है, तो ये आया है potential energy of the block. देखो ये जो ब्लॉक है अभी कुछ हाइट पर है और ये हाइट कम हो गया, मतलब ये हाइट नीचे आ गया, तो ये पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज हुआ और इसी पोटेंशियल एनर्जी के डिक्रीज होने से व्हील को रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी मिला और ब्लॉक को काइनेटिक एनर्जी मिला। समझ गए? तो एक्चुअल में हम यहाँ जो अप्लाई कर रहे हैं वो कर रहे हैं एनर्जी कंजर्वेशन या कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। समझ आया बात? तो चलो देखो पोटेंशियल एनर्जी कितना चेंज हुआ, M G H, kinetic energy कितना हो गया ब्लॉक का, हाफ एम वी स्क्वायर, और रोटेशनल काइनेटिक एनर्जी कितना हो जाएगा व्हील का, हाफ आई ओमेगा स्क्वायर। ये सब हम लिख दिए। यहाँ से अगर हम देखें तो मेरे को पूछा था ओमेगा, तो ओमेगा पूछा था तो एक काम करते, हाँ टू को कॉमन लेके उधर भेज दो, तो two M G H equals to M V square. देखो वी को ओमेगा आर के बराबर हम यहाँ लिख सकते हैं, क्योंकि जो लीनियर वेलोसिटी we होता है वो ओमेगा इंटू आर के बराबर होता है, ठीक है। तो यहाँ पे हो जाएगा ओमेगा स्क्वायर आर स्क्वायर, क्योंकि we square था, प्लस आई ओमेगा स्क्वायर। अब यहाँ से हम देखें तो two M G H equal to, यहाँ से ओमेगा स्क्वायर कॉमन ले लो तो यहाँ बचेगा M R square, small R था हम कैपिटल आर लिख दिए, इससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है, तो M R square plus I. तो अब फाइनली मेरे को ओमेगा मिल चुका है। सो ओमेगा इक्वल टू हो जाएगा ओमेगा इक्वल टू हो जाएगा टू एम जी एच तो रहेगा ही, और साथ ही साथ ये वाला पार्ट पूरा नीचे आ जाएगा, so I plus M R square, इसका रूट, क्योंकि ओमेगा स्क्वायर था। अब तुम मिला के देखो कि ये ऑप्शन नंबर तुमको मिलेगा बी नंबर, इसमें two M G H by I plus M R square, B, B option इसमें सही हो जाएगा। तो ये मेथड है, इसी तरीके से बनाइए। पूरा कॉन्सेप्ट हम आपको एक्सप्लेन करने का प्रयास किए हैं। उम्मीद आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। Thank you so much for watching.